नमस्कार, स्वागत है LNMU Notes में। तो देखिए, Lalit Narayan Mithila University Darbhanga LNMU Darbhanga ने PG Session 22-24 के फर्स्ट सेमेस्टर, ठीक है, Semester 1 का रिजल्ट जारी कर दिया है, ठीक है। ऐसा इनका कहना है। किनका कहना है? Dainik Bhaskar में छपे खबर का और PRABHAT KHABAR में छपे खबर का, ठीक है। PRABHAT KHABAR के न्यूज़पेपर में जो खबर छपा है, ठीक है, उसमें लिखा हुआ है कि बाईस पच्चीस सॉरी बाईस चौबीस सेशन, ठीक है, PG Session 22-24 1st semester का रिजल्ट जो है वो जारी है, ठीक है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे हेडिंग देख रहे हैं, सत्र 22-24 के प्रथम सेमेस्टर का जारी किया जा चुका है रिजल्ट, ठीक है। ये Lalit Narayan Mithila University LNMU Darbhanga का न्यूज़ है, ठीक है, जो कि ये जो, ये जो आपको दिख रहा है लिखा हुआ, ये Dainik Bhaskar से लिया गया है, ठीक है। Dainik Bhaskar के ऑफिशियल वेबसाइट पे देख सकते हैं या फिर आप जो है वो एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके देख सकते हैं, ठीक है। तो यही खबर जो है वो PRABHAT KHABAR में भी छपा हुआ है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे एक अंडरलाइन कर दिया है आप लोगों के लिए कि सत्र 22-24 के प्रथम सेमेस्टर का रिजल्ट जारी, ठीक है, द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षा के बाद रिजल्ट जारी करने की प्रक्रिया चल रही है, ठीक है। और अब ये तो हो गया Dainik Bhaskar में छपे खबर का, ठीक है। अब अब हम लोग देखते हैं कि PRABHAT KHABAR में क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो देखिए, PRABHAT KHABAR के कटिंग में लिखा हुआ है कि सत्र 22-24 के प्रथम सेमेस्टर का रिजल्ट जारी है, द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षा के बाद रिजल्ट जारी करने की प्रक्रिया चल रही है, ठीक है। अब दोनों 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 जो खबर है, ठीक है, दोनों जो न्यूज़ है, दोनों में आपको लाइन बाय लाइन सारा चीज़ सेम लिखा हुआ मिल रहा होगा, ठीक है। आप जो पढ़िएगा लाइन बाय लाइन अगर ये न्यूज़ को, तो सारा चीज़ आपको सेम चीज़ लिखा हुआ दिखेगा, ठीक है। Line by line, word by word जो है वो हर एक शब्द जो है वो आपको सेम टू सेम मिलेगा, ठीक है। इसका इसका मतलब अगर हम लोग ये समझे कि जो ये जो न्यूज़ है, ठीक है, ये यूनिवर्सिटी के द्वारा पब्लिश करवाया गया है, ठीक है, ये यूनिवर्सिटी के द्वारा छपवाया गया होगा न्यूज़पेपर में, प्रेस रिलीज़ या फिर प्रेस विज्ञप्ति आप बोल सकते हैं कि उसके द्वारा जो है वो न्यूज़ ये निकल के आ रहा है, ठीक है। लेकिन ठीक है, अगर हम लोग इस वीडियो में अगर बात करें कि ये जो रिजल्ट है, ठीक है, PG 22-24 सेशन का फर्स्ट सेमेस्टर का MA MSc MCOM का जो भी है रिजल्ट जो है वो जारी हुआ है इनके हिसाब से, तो कैसे डाउनलोड करेंगे, ठीक है, और अगर नहीं जारी हुआ है तो कब तक जारी हो सकता है, ठीक है। तो इस वीडियो के अंत तक आपको दोनों सवाल का जवाब जो है वो मिल जाएगा और कुछ सवाल का जवाब जो है वो आप नीचे कमेंट कर लीजिएगा, ठीक है। तो टेलीग्राम पे, ठीक है, टेलीग्राम पे और इंस्टाग्राम पे आपको एक पोल, एक क्वेश्चन पूछा गया था कि सुबह ही कि 22-24 सेशन का, ठीक है, 22-24 सेशन का जो फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट जारी हुआ है क्या, ठीक है। तो कुछ लोगों ने हाँ कहा है, कुछ लोगों ने ना कहा है, ठीक है। तो हाँ कहने वालों से एक सवाल है, ठीक है, कि PG 1st semester का रिजल्ट अगर जारी हुआ है सेशन 22-24 का, तो वो कब जारी हुआ था, ठीक है।
वो कब जारी हुआ था, ठीक है। और अगर जारी हुआ है तो आप लोगों ने देखा कहाँ पर है, ठीक है, आप लोगों ने देखा कहाँ पे अपना रिजल्ट, अगर देख लिया है, कैसे देखा है, ठीक है, तो वो नीचे कमेंट कर लीजिएगा जिन्होंने हाँ कहा है। जहाँ तक हमें लगता है हमारी जानकारी के हिसाब से कि पीजी सेशन 22-24 का, पीजी सेशन 22-24 का फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट, सेमेस्टर 1 का रिजल्ट अभी तक जो है वो जारी नहीं किया गया है, ठीक है। इसकी जानकारी ना तो हमें कोई नोटिस से मिली है, ठीक है, ना ही वेबसाइट पे चेक करने के बाद हमें कोई लिंक मिला है कि रिजल्ट डाउनलोड कर सके जहाँ से, ठीक है। तो फिलहाल ये खबर हो सकता है कि ऐसा छापा छापने का कोशिश किया गया हो या फिर ये कहा जा रहा हो कि रिजल्ट जो है वो रेडी है, ठीक है, रिजल्ट जो है वो रेडी है, जारी करने का तैयारी चल रहा है, ठीक है। फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट रेडी है, जारी करने का तैयारी चल रहा है, ठीक है। ऐसा हम लोग इसलिए कह सकते हैं, ठीक है, जो हमें ले जाता है किस पे, अपने दूसरे सवाल के जवाब पे कि फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट जो है वो जारी कब तक हो सकता है, ठीक है। फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट हम जारी कब तक हो सकता है, तो देखिए कुछ दिन पहले ही, 3-4 दिन पहले ही नोटिस जारी हुआ था, ठीक है, नोटिस जारी हुआ था। क्या नोटिस जारी हुआ था कि सेशन 23-25 का, ठीक है, सेशन 23-25 का फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम, ठीक है, सेशन 23-25 का फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम जो है वो 19 फरवरी से शुरू होने जा रहा है, ठीक है, 19 फरवरी से शुरू होने जा रहा है, ठीक है। तो अगर हम लोग इसको देखें कि 19 फरवरी से जो है वो फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम स्टार्ट हो रहा है 23-25 सेशन का, ठीक है, 23-25 सेशन का, तो इससे पहले फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट जारी करना ज़रूरी है, ठीक है। इससे पहले first semester PG first semester 22-24 का रिजल्ट जारी करना ज़रूरी है। क्यों जारी ज़रूरी है, ठीक है, तो देखिए अगर 19 फरवरी से पहले, ठीक है, अगर 19 फरवरी से पहले फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट जारी नहीं होता है, ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर का 22-24 सेशन का रिजल्ट, ठीक है, 22-24 सेशन का रिजल्ट अगर 19 फरवरी से पहले जारी नहीं होता है तो जो ये 19 फरवरी से एग्ज़ाम होने वाले हैं, ठीक है, 19 फरवरी से जो एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो इसका जो रिजल्ट, इसका जो एग्ज़ाम फॉर्म भरा जाएगा उसमें ये जो रिजल्ट होगा, ठीक है, मतलब कि कहना कहने का ये मतलब है कि 22-24, ठीक है, 22-24 सेशन में ऐसा नहीं है कि सब, सब जो जितना भी स्टूडेंट है सब पास हो जाता है, कुछ प्रमोटेड होता है, कुछ फेल होता है, ठीक है। तो 22-24 सेशन का फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट अगर टाइम पे जारी नहीं किया गया 19 फरवरी से पहले, ठीक है, तो जो एग्ज़ाम होने जा रहा है फर्स्ट सेमेस्टर का 23-25 सेशन का, ठीक है, तो उनके साथ वो एग्ज़ाम कैसे देंगे, ठीक है, जो 22-24 में प्रमोट होंगे, ठीक है, 22-24 में फर्स्ट सेमेस्टर में प्रमोट होंगे या फिर फेल होंगे, वो भी तो फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम फिर से देंगे, तो फिर से एग्ज़ाम देने के लिए एग्ज़ाम फॉर्म भी भरना पड़ता है, ठीक है। तो ये एग्ज़ाम फॉर्म भरने से पहले ही जो है वो आपको रिजल्ट जारी होने का हम लोग मान के चल सकते हैं, ठीक है, कि एग्ज़ाम डेट आ जाए या फिर जो रूटीन आ जाए उसके आसपास आपका रिजल्ट जारी हो, ठीक है। 22-24 के फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट जो है वो 19 फरवरी से पहले, ठीक है, या फिर तेईस पच्चीस के तेईस पच्चीस के फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम से पहले जो है वो एग्ज़ाम फॉर्म के टाइम पे जो है वो रिजल्ट आ सकता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि 22-24 में जो प्रमोट या फेल होंगे वो 23-25 वाले के साथ फिर से एग्ज़ाम देंगे, तो एग्ज़ाम देने के लिए उनको एग्ज़ाम फॉर्म भरना पड़ेगा और एग्ज़ाम फॉर्म भरने के लिए उनको ये पता होना चाहिए कि वो जो है वो किस सब्जेक्ट में प्रमोटेड है या फिर उनको किस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देना है, ठीक है। तो उसके लिए रिजल्ट का ज़रूर, ठीक है। तो रिजल्ट इसीलिए जो है वो 19 फरवरी से या फिर आप बोल सकते हैं कि जो एक फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है उससे पहले जारी होगा, ठीक है। कब जारी होगा, कौन सा एग्जैक्ट डेट होगा या फिर जारी होने के बाद आप लोग रिजल्ट डाउनलोड कहाँ से कर सकेंगे, ये सारा चीज़ जो है वो ऑफिशियल नोटिस जारी होने के बाद, ऑफिशियल नोटिस जारी होने के बाद आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। फिलहाल आप लोग ये बताइए कि ये जो खबर है ये जल्दबाजी में छपा हुआ है या फिर अगर आप लोगों को पता हो कि ये जो रिजल्ट है वो जारी हुआ है और किसी ने अगर चेक कर लिया है फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट, तो वो कृपया करके जो है वो नीचे कमेंट कर दीजिएगा कि आपने देखा कहाँ पर है, ठीक है। या फिर आप जो है वो अगर कोई लिंक है आपका तो वो भी दे दीजिएगा, ठीक है। आपके नाम के सहित जो है वो आपको पोस्ट करके जो है वो अपने पेज पे बता दिया जाएगा सभी सबके लिए और चेक करके सबको हेल्प कर दिया जाएगा अगर रिजल्ट जारी हुआ है तो। और नहीं जारी हुआ है तो आ, हमारी जानकारी के हिसाब से तो फ़िलहाल अभी तक फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट जो है वो जारी नहीं हुआ है और फर्स्ट सेमेस्टर तेईस पच्चीस सेशन का एग्ज़ाम से पहले जो है वो जारी होगा, ठीक है। तो एग्ज़ाम 19 फरवरी से है तो आप मान के चलिए कि आपको फरवरी के पहले सप्ताह में ही हो सकता है कि आपका रिजल्ट जारी हो जाए, ठीक है। ये कोई पक्का नहीं है, ठीक है, कोई फिक्स डेट नहीं है, कोई फिक्स जानकारी नहीं है, अपने आइडिया के हिसाब से बताया जा रहा है, ठीक है, अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से ये सब बताया जा रहा है, ठीक है। तो ये खबर था, ठीक है, ये खबर था न्यूज़पेपर में छपा हुआ, इसलिए आप लोगों को बता दिया गया, ठीक है, कि आप लोग कंफ्यूज ना हो, ठीक है। और आपको अगर कोई जानकारी मिलता है तो आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा या फिर आप लोग मैसेज करके बता सकते हैं कि ऐसा ऐसा कोई बात है या फिर जारी हुआ है रिजल्ट, ठीक है। अगर आप लोग फिलहाल इस वीडियो में इतना ही और अगले वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ अगर कोई जानकारी मिलता है तो बता दिया जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं अगले अपडेट के साथ LNMU Notes के यूट्यूब चैनल पर।